Hello friends, welcome again to my YouTube channel Movie Time. दोस्तों, आज की इस वेरी इंटरेस्टिंग वीडियो में हम mithun chakraborty की एक और UNRELEASED फ़िल्म के बारे में बात करेंगे, जिसमें अपने very handsome and smart hero mithun chakraborty के साथ Bollywood की very beautiful and very talented actress MEENAKSHI SHESHADRI screen share करने वाली थी। और आप सभी लोग जानते हैं कि मिथुन और मीनाक्षी की जोड़ी को ऑडियंस ने हमेशा बहुत ही ज्यादा पसंद किया है। इन दोनों ने मिलकर ढेर सारी सुपरहिट फिल्में हमारी Bollywood फ़िल्म इंडस्ट्री को दी है। मगर दोस्तों, बहुत कम लोग जानते हैं कि इन लोगों के साथ की जोड़ी की एक और फ़िल्म प्लान की गई थी, जिस फ़िल्म का नाम था bante bigadte. तो दोस्तों, ये बात है ईयर 1986 की, जबकि इस फ़िल्म को अनाउंस किया गया था। इस फ़िल्म के डायरेक्टर थे शशि लाल और के के जैन इसको प्रोड्यूस करने वाले थे। और अब अगर बात करें इस movie से जुड़े कुछ बेहद ही इंटरेस्टिंग और यूनिक पॉइंट्स की, जो कि इस फ़िल्म को बेहद खास और स्पेशल बना रहे थे, तो एक तो आप सब लोग जानते ही हैं कि मिथुन और MEENAKSHI SHESHADRI की जोड़ी को ऑडियंस ने हमेशा हाथों हाथ लिया है और bante bigadte फ़िल्म में हम इनके रोमांटिक अवतार को देखने वाले थे और इसमें किसी तरह का कोई शक नहीं रह जाता है कि यह 1986 में मुद्दत फ़िल्म के हिट हो जाने के बाद मिथुन और मीनाक्षी की ये bante bigadte फ़िल्म अगर रिलीज होती तो ये फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर पक्का धमाल मचाती। यहाँ तक कि ईयर 1986 में इस फ़िल्म के अनाउंसमेंट के बाद इस फ़िल्म के ढेर सारे पोस्टर्स भी रिलीज किए गए थे और फ़िल्म के बनने की तैयारी पूरी जोरों शोरों से होने लगी थी। मगर 10 से 20% शूटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद ये फ़िल्म फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजरने लगी और इस फ़िल्म की शूटिंग को कुछ समय के लिए पोस्टपोन करना पड़ा और उसके बाद ये movie कभी दोबारा स्टार्ट ही नहीं हो पाई। और इस तरह से हम ऑडियंस मिथुन और MEENAKSHI SHESHADRI की इस highly potential romantic drama genre वाली फ़िल्म bante bigadte को देखते देखते रह गए। तो गाइस, आप लोगों का इस फ़िल्म के बारे में क्या ख्याल है कि अगर मिथुन मीनाक्षी की ये bante bigadte फ़िल्म उस समय बन करके रिलीज होती तो ये बॉक्स ऑफिस पर क्या गुल खिलाती? हो सके तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you very much.